हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में Grand slam tennis tournament 2020 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे, जो किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस टॉपिक से प्रत्येक एग्ज़ाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिए जाते हैं। दोस्तों, Grand slam tennis tournament प्रत्येक वर्ष चार टेनिस कराए जाते हैं, जिसमें पहला होता है astreliya ओपन, दूसरे नंबर पर French ओपन होता है और तीसरे नंबर पर Wimbledon ओपन होता है और चौथे नंबर पर us open होता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि Wimbledon जो ओपन होता है ये सबसे पुराना Tenis tournament है और 2020 में Wimbledon ओपन कोरोना वायरस के कारण इस साल ये टूर्नामेंट नहीं हुआ है। दोस्तों, आपको बस तीन ही टूर्नामेंट को याद रखना है, Australia open, French open, US open. दोस्तों, आपको इसके साथ साथ में ये भी याद रखिएगा कि astreliya ओपन कहाँ पे कराई जाती है, तो astreliya ओपन astreliya के मेलबर्न शहर में कराई जाती है, जबकि French ओपन फ्रांस की राजधानी पेरिस में कराई जाती है। Wimbledon ओपन इंग्लैंड की राजधानी लंदन में कराई जाती है, जबकि us open यूएसए के न्यूयॉर्क शहर में कराई जाती है। दोस्तों, इसके साथ साथ कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है कि astreliya ओपन या French ओपन या Wimbledon ओपन या us open किस कोर्ट पे कराए जाते हैं या किस पे खेले जाते हैं। इसको भी आप साथ में याद रखिएगा कि astreliya ओपन हार्ड कोर्ट पे खेले जाते हैं, us open क्ले कोर्ट पे खेले जाते हैं, Wimbledon ओपन ग्रास कोर्ट पे खेले जाते हैं, us open हार्ड कोर्ट पे खेले जाते हैं। दोस्तों, astreliya ओपन और us open हार्ड कोर्ट पे खेले जाते हैं, जबकि French ओपन क्ले कोर्ट पे, Wimbledon ओपन ग्रास कोर्ट पे खेले जाते हैं। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। आगे astreliya ओपन, astreliya ओपन 2020 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो astreliya ओपन 2020 पुरुष एकल का खिताब विजेता रहे नोवाक जोकोविच, जो सर्बिया के हैं। साथ में दोस्तों याद रखिएगा कि जो खिलाड़ी हैं वो किस देश के हैं, उनको भी याद रखिएगा। तो उप विजेता रहे हैं डोमिनिक थिएम, जो astreliya के हैं। तो नोवाक जोकोविच ने डोमिनिक थिएम को हराकर astreliya ओपन 2020 का खिताब खिताब जीता है। astreliya ओपन 2020 महिला एकल का खिताब में विजेता रही हैं सोफिया केनिन, जो अमेरिका की हैं, जबकि उप विजेता रही हैं गरीबिनो मुगुरुजा। दोस्तों, सोफिया केनिन ने गरीबिनो मुगुरुजा को हराकर astreliya ओपन 2020 का महिला एकल का खिताब जीता है। दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों, यहाँ पे आपको हम बता दें कि ये थ्योरी पोर्शन कंप्लीट होने के बाद आपको कुछ महत्वपूर्ण क्विज भी कराए जाएंगे, जिससे आपको ये सब प्रश्न इसी वीडियो में याद हो जाए। देखिए, French ओपन 2020 का पुरुष एकल का खिताब विजेता रहे हैं राफेल नडाल, जबकि उप विजेता रहे हैं नोवाक जोकोविच। तो राफेल नडाल स्पेन से संबंधित है, जबकि नोवाक जोकोविच सर्बिया से है। तो राफेल नडाल ने नोवाक जोकोविच को हराकर French ओपन 2020 का खिताब जीता है। दोस्तों, जबकि French ओपन 2020 महिला एकल का खिताब विजेता रही हैं इगा स्वतक, जो पोलैंड की हैं, जबकि उप विजेता रही हैं सोफिया केनिन। इगा स्वतक ने सोफिया केनिन को हराकर French ओपन 2020 महिला एकल का खिताब जीता है। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। US open 2020, US open 2020 पुरुष एकल का खिताब में विजेता रहे हैं डोमिनिक थिएम, जबकि उप विजेता रहे हैं अलेक्जेंडर ज्वेरेव, जो जर्मनी के हैं। डोमिनिक थिएम ने अलेक्जेंडर ज्वेरेव को हराकर us open 2020 पुरुष एकल का खिताब जीता है, जबकि महिला एकल में विजेता रही हैं नाओमी ओसाका, जो जापान से हैं। उप विजेता रही हैं विक्टोरिया अजारेंका, जो बेलारूस की है। नाओमी ओसाका ने विक्टोरिया अजारेंका को हराकर us open 2020 महिला एकल का खिताब जीता है। दोस्तों, यहाँ पे आपके कुछ महत्वपूर्ण थ्योरी कंप्लीट होते हैं। आप, आप इससे संबंधित कुछ क्विज कर लेते हैं, जिससे आपको ये प्रश्न इसी वीडियो में याद हो जाए। तो कौन सा ग्रैंड स्लैम इस साल नहीं हुआ है? ये इस साल का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, क्योंकि साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, जिनमें से एक ग्रैंड स्लैम कोरोना वायरस के कारण टल गया है, सॉरी इस साल नहीं कराया गया है। तो कौन सा ग्रैंड स्लैम इस साल नहीं हुआ है? तो इस साल astreliya ओपन कराया गया है, French ओपन कराया गया है, us open कराया गया है, जबकि Wimbledon ओपन इस साल नहीं कराया गया है। तो इसको आप याद रखिएगा। astreliya ओपन पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो astreliya ओपन पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है, इसको भी आप याद रखिएगा। तो astreliya ओपन पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि astreliya ओपन 2020 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो astreliya ओपन 2020 महिला एकल का खिताब सोफिया केनिन ने जीता है। चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, astreliya ओपन किस कोर्ट पर खेला जाता है? तो astreliya ओपन हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा।
चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, French ओपन 2020 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? French ओपन 2020 पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता है। इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों, इन सब प्रश्नों का आप याद रख लीजिएगा। French ओपन 2020 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो French ओपन 2020 महिला एकल का खिताब इगा स्वातक ने जीता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है, French ओपन किस कोर्ट पर खेला जाता है? तो French ओपन क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। जबकि हार्ड कोर्ट पे astreliya ओपन और us open खेला जाता है और ग्रास कोर्ट पे Wimbledon ओपन खेला जाता है। दोस्तों, आप एक दो बार इसको पढ़ेंगे, ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। us open 2020 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो us open 2020 पुरुष एकल का खिताब अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने जीता है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि us open 2020 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो पुरुष एकल का पुरुष सॉरी us open 2020 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो us open 2020 महिला एकल का खिताब नाओमी ओसाका ने जीता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, us open किस कोर्ट पर खेला जाता है? तो us open हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। हार्ड कोर्ट पे दो ओपन खेले जाते हैं दोस्तों, दो टूर्नामेंट खेला जाते हैं, astreliya ओपन और us open खेले जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। Wimbledon ओपन किस कोर्ट पर खेला जाता है? तो Wimbledon ओपन ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों, Wimbledon ओपन इस साल यह टूर्नामेंट नहीं कराए गए हैं, इसको आप याद रखिएगा। दोस्तों, यहाँ पे आपके कुछ महत्वपूर्ण क्विज कंप्लीट होते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.